इस वक्त हम लोग राजपोट सेटी क्रॉस कर रहे है और हम लोग जा रहे टूवर्ड्स गुंडल लोग कुश्बू की मुम्मी से भी मिल लेते है हाई केम चो मुम्मी और यह देखो यहां कौन आगए अब यह आपको एक इंट्रेस्टिंग चीज दिखाता हूँ बाहर से आपको लगेगा कि इस लाइक शॉपिंग सेंटर बट इस अक्चुली राजपोट का बस टर्मिनल इचलो कुश्बूर्ट यह पूरा बिल्डिंग जो आपको दिख रहा है इस इस दर राजपोट बस टर्मिनल देखो उपर लिखा राजपोट बस कोट कि इतना बड़ा है अंदर आपको बसेश दिख रही होगी कि इस राजपोट बस टर्मिनल इस आधा रास्ता पहुचा ही थे कि हमारे रिक्षा में गैस हो गया खतम तो भी भाई साब यहां पे अपने रिक्षा गैस पराने के लिए रुकाई है तो यह हमारी यहां पे गु यहां पर चलती है सी एंजी पॉम से यहां पर भरा जा रहा है नाइरा सो गई है कुछबू नाइरा खोले के खड़ी है यहां पर तो यहां पर ऐसा रूल है कि जभी आप गैस भरवा रहे हो रिक्षा में तभी आपको रिक्षा में कोई पैसेंजर नहीं होना चाहिए इसलिए हम लोग सब उतर के साइड में खड़े हैं यह लोगी इनका भर के हो गया लगता है चलो पेसू एक खंटे की रिक्षा राइड के बाद हम फाइनली गुंडल पोज गए है चलो दिखाता हूं अपको तो यह है गुंडल का में रोड पुश्बू एक्साइटेड देख लिजे भाइ गुंडल पुश्बू बाइड़ कर दक्ना है हुश्बू एक नचर्णीच का माया खंट पुश्बूल कि एक पुश्बू एक उनका लिए पुश्बू ओगक जया खंटेश गगच का में लिए मुंबई में तो मतलब हर जगे से रेलवे क्रॉसिंग निकल गए यहां पे गुंडल में अभी भी एक रेलवे क्रॉसिंग है तो मतलब आपको रुकना पड़ता है ट्रेन जाने तक इसके बाद ही आप रेलवे यह रोड ग्रॉस कर सकते हो अभी जस्ट फटक खुला है और य करतेट खुंड और यहां धाना और यहां कोई कसे कि अचक है कि क्या ट्राफिक है एक जब करिल यह बहुद बसक्रों अकर्या यहांा आपड़े आगल दी राइट लेवानु या जमनी बाजु मा ओल्ली वीवो नी दुकन बस अवे वड़ी जावानु जे जमनी बाजु आई यादी नैरा क्या आई वी वीच्ट बसके कहा है जाए जोमा जोन याए जा आए दंक रिखे डिखिंटो नैरा जाए जीनेंद्रा जोटा।ोर्ण कुछяжूक्षे मासाはची मिललेंडेंडा जोटेंड़ी Pacific कि ऑ चर्वीय। बस अब हो गया हूं फ्रेश बाकि खुश्बू नायरा यह लोग सब थोड़ा फ्रेश होएंगे तब मैंने सोचा के मैं थोड़ा बाहर घुमके आता हूं गुंडल का थोड़ा एक्सप्लोर करके लिए कि आता हूं कुछ चीजें भी लेनी है नायरा की दवाईया लेनी है थोड़ा सामान यहां का लेना है वो सब लेके चलो आपको भी दिखाता हूं थोड़ा मार्केट तब तक यह लोग भी यहां पर रेडियो के फ्रेश हो जाएंगे बले ही मैं सालों से मुंबई में रहा हू है तो मुझे यहां की जो वाईब है यहां का कल्चर है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है मतलब जिन आपको ऐसे अलग अलग टाइप के वीकल्स देखने मिलते हैं गाई पैस रोड पे चल रही है और जस्ट वो एक महें के ना गुजरात या सवराश्ट की जो एक महें क है ना वह आपको कहीं नहीं मिल सकती तो मतलब मैं मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसा विजिट करने को शवराश्ट गुजरा जबी में मौका मिलता है जो भी टाइम के लिए मैं मेक्शूर करता हूं कि मैं जाओ और बस अभी मैं आ गया हूं यहां पे में स्ट्रीट प करता हूं तो आई लाइक तो जस्ट गोएंड सी प्लेसे वहां पर उनका लोकल लाइफ कैसा है लोग के लोग कैसे रहते हैं और दुकाने कैसी है क्या मिलता है सबजिया कैसी है यह सब छूटी-छूटी चीज़ी होते हैं यह सब मुझे देखना एक्स्प्लोर करना बहुत सबस्ट देखो इतने मस्ट पान के गल्ली होते हैं यह पर दुकाने मुझे होते हैं यह पर छूब्रिस काहिएं प्लेस मिलता है वे दांग दांग आगे सालचिर मुथे के बॉंडल में मेरी एक परस्नल फेवरेट जगह है और वो है यहां का लोकल फ्रूट एंड वेजटेबल मार्केट आई साइस देखो कितना बड़ा है यह तो आपको सामने जो दिख रहा है यह पूरा जो टेंट करके बुनाया है उसमें अंदर शॉप्स वेंडर्स ही वेंडर्स है अलग-अलग टाइप के फ्रूट्स और अब यह देखो गए है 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 आप अब यह कि अधियर से घ्रूट अलब तो आज मैं कुछ लेने नहीं वालों मैं जस्ट यहां पर यहां पर छोड़ा रह रहा रेकॉर्डिंग करना आया हूँ ताकि आपको दिखा सकते हूं यहां की वाइब कैसी है यह देखा हूँ तो भाई हुआ यू के वेजटेबल मार्केट में आके मतलब मेरे को मेरे से रहा नहीं गया इतना फ्रेश वेजटेबल्स देखके मेरे को थोड़ा बहुत लेने का मन कर गया हूँ तो बस अभी में यहां पर आया हूँ एक पर्टिक्लर फ्रूट वेजटेबल वेंडर के पास चलो इनसे थोड़ा फ्रेश वेजटेबल्स लेते हैं तो कुश्पु ने मुझे बोला है कि थोड़े बेंगन लेना काटा वड़ा कंचे इमा आ यह नए देशी गए आचे डेशी कर दोटला यह मेरे फेवरेट मर्चा है चलो यह थूड़ा से ले लेता हूं यह थोड़े से फ्रेश टमेटोज यह थोड़े से फ्रेश टमेटोज यह थोड़े कितने मस्त है ले लिए टमेटोज गोबी भी ले ले लेते हैं देखो कितनी मस्त है साइस देखो नाइस एंड ग्रीन काका आए को भी आने अटमेटा लिम्बू अपी दियो बेतरण चार लिम्बू लिदा और यह देखो यहां कौन आ गए मेरे सासुर जी पापा केमचो गोतिली तो तुमें मनें तो बस यहां पर मुझे लेनी आ गए पापा उन्हों ने बोला के चलो मैं आ जा तो तुमको लेने तो चलो अभी सब सामन ले लिया है चलते हैं अभी घर पे एक आइटम लेनी रहे गई वह थी देशी काकड़ी पापा यहां पे सिलेक कर रहे अच्छी वाली देशी काकड़ी बस त्रंचार बहुत ही गए पापा बोल रहे के राजकोट और वो साइड पर बारिश हो रहे हैं वर्साथ चे बहुँ तहीं यहां गुंडल मा पिड़ों के नहीं वर्साथ नहीं पर इतनी कड़क धूप पड़ रही है इधर पर फिर भी अच्छा लग रहा है कि अधर कैसा है कि अभी मैं यहां पैसे धूप का पूरा स्टॉक लेके जाने वाला हूं ताके फिर लंडन में में मेरे को मैं धूप मिस ना करूं चलो यह था हमारा यहां का गुंडल का फेमस वेजिटेबल मार्केट का कि अधर कि यहां पर आप जो यह देख रहे हो यह पूरा बाउंडरी और इसके पीछे यह पहले सना क्यों पहले से पोपा तो गुंडल के महाराजा का पहले से और्चर्ड पहलेस बोलते देखो यह एंट्रेंस है तो यहां पर बहुत सारी मूवी का शूटिंग होता है और अगर आपको पता है हम साथ साथ है हम साथ साथ है मूवी का शूटिंग भी यह पीछे पहलेस में हुआ है और अभी और यहां पर ना ओ देखो सामने लिखा के रॉयल विंटेज क्लासिक कार कलेक्शन तो यहां पर यहां के जो महाराजा है वेरी फॉन्ड ऑफ विंटेज क अगर आपको पता है कि एक फेमस मुंबई का व्लोगर है बोरिवली का व्लोगर है विराज घेलानी भी कुछी दिन यहां पर आया था यहां पर रुका था हूँ तो इस वेरी फेमस प्लेस अगर आते हो गोंडल ऑर्चर्ड पहलेस जरूर जाना हम दिल दे चुके सनम का भ पापा ने बोला कि जमाई तो बहुत आएक हो सब्सक्तिकों कुछ मीठा है तो इसवक्ट इंद्ध नमने आ गये है यहां पर श्री राम टेर फार्म यहां का pretty फेमस बहुत कि ए सब्सक्ट है दर्च थैन को चलो मन्हों और ti कर दो एक वार बता भी दियो ना ये देखो भाई एक किलो फ्रेश मैंगो सिर्खंड थैंक्यू अच्छा ये देखो ये कुछ महल राजा का महल अभी तो खंडर जैसा हो गया है बढ़ ये कुछ एक जमाने में राजा का महल हुआ करता था जिनको नहीं पता उनको बता दूँ के गोंडल फुटफफद वाउ तो पहले गोंडल वसस्टेट इट इस तो बीकॉल्ड एस गोंडल स्टेट और काफी बड़ा एरिया था महला गोंडल राजकोट और आजुबाजू के जितने भी एरियास थे हो सब गोंडल स्टेट में ग करके सारे जो चोटे-चोटे रजवाडे थे यह सब इंडिया में मर्ज हो गया और फिर यह सब बन गया बॉंबे प्रेसिडेंसी और उसके बाद जब गुजराच स्टेट फॉर्म वा नेंटीन सिक्स्टी पाई के असपास गोंडल ने एक्टेग प्रोपर्टी हाँ प्रोपर्टी प्रोपर्टी एक्टिविटी यह इदर देगो अभी हम खमण लेने रुके हैं चलो थोड़े खमण ले लेते वह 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 वाइं वाइं यह अग्या चक्रा पीच तनी मतलब कितनी चैल पहले यहां पर क्या बता हो एंड डिस इग्जाक्ली वोट्टामिस इन लंडन बिकॉस मुझे यह के औस यह जो यहां पर इतनी सारी चैल पहले यह बहुत पसंद है यह देखो यह क्या है और यह देखो भोला पान मतलब यहां पर गुंडल में करीब 1000 से 2000 पान वाले होंगे और उसमें से आते से ज़्यादा पान वालों का जो दुकान का नाम है वो पोला पानी है घर पहुंचते देखो कौन आगे हमें वेलकम करने हैं गाई हेलो हेलो कि आने लागेश खबर पड़ी गए कि तम्हें आवी गया इट लाहिए खावा माटे उपीज है तो कैसा है के खुश्बु के पापा जबी भी आते है काम से दुपेर को लंच करने तब गाईयों के लिए बहुत सारा चारा लेके आते तो गाई यहां पर आके खड़ी हो जाती है और एक दो बजे के असपास क्योंकि उनको समझ जाता है कि अभी आने वाले देखो आ गई अब इसको खाना चाहिए इसको आते है कि यहां पर नारियल वाला कैसे आते है यह देखो भाई यह नारियल वाले का तेमपो आया यह पापा यहां पर गए कुछ नारियल लेने के लिए क्या है कि अभगा है कि अधाना धु आवाय झुछ ऑप चपलागा है कि अभगागां खू आपईट इसका बड़ous आज़स्टरा है कि अभगाई चाहिए कि अभगाई जुछ तो आपका बंत पने पींगा है